तो पब्लीक आज की स्वाली वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपके सिस्टम में 4GB RAM है, Intel Core to Quad का परसरसा लगा है और यहाँ पर आपके सिस्टम में ग्राफिक कार्ड नहीं है, तो आप PUBG Mobile को कैसे अपने Low End PC में प्ले कर सकते हो अब यह जो मैंने स्पैक्स आपको बताई है, इस स्पैक्स के अदर आप विंडोस के ओपर कोई भी एमूलेटर यूज नहीं कर सकते हैं, आपको OS ही यूज करना पड़ेगा लेकिन इस वीडियो में मैं जो एमूलेटर बताऊंगा, वो आपके इसी स्पैक्स के ओपर विंडोस के ओपर भी चल जाएगा वो है ब्लू पाप एमूलेटर, अब ये जो एमूलेटर है, इसके बारे में आपने पहले सुना होगा, लेकिन इसके अंदर हाज हम PUBG मूबाइल भी खेलेंगे, यहां पर मैं PGT टूल को यूज करते हूँ, आपको इसके अंदर PUBG मूबाइल के दिखाने वाला हूँ, अब ज सबसे पहले आपने दो फाइल्स डाउनलूट करनी है, सबसे पहले हमारी फाइल है, हमारी PUBG मूबाइल, तो आपने लिखना है PUBG मूबाइल, यहां पर आपने एंटर के ओपर क्लिक कर देना है, नीचे जाने के बाद PUBG की ओफिशल वेबसाइट आपको देखने के लिए मिल ज के ओपर क्लिक कर देना है, जैसे हम क्लिक करेंगे, आपने नीचे स्क्रोल डाउन करना है, यहां पर AP के डाउनलूट के ओपर क्लिक कर देना है, तो इस तरीके से यहां पर आप देख सकते हैं, हमारी दोनों की दोनों फाइल्स डाउनलूट होचेंगी, अफ्टर डाउनलो पर क्लिक करना यह चाइनीज वाले बटन के आपर क्लिक कर देनल डिय करना है जैसे इसके होपर क्लिक करेंगे थोड़ा साथियूपर है इस भीट कर देना है यहाँ पर आपने इसको ने हुआ इसको यह लिएट रहे तो कोर्स को आपको स्वीड कार हैं इस लिए मैंने इंटल कोड का भूला था यहाँ पर मेरे स्टेम में चार कोर्स में तो हम पर ट είναι हो मेरे पास जो परसेसर है उसी का ग्राफिक कार्ड है एक्रसेसर सकते हो इतना हैएवी नहीं है यहांपर यहां पर अगर आपके सिस्टम में 4 जिभी रेम Manuel के मामले मैं नीचे जाने के बाद यहांपर आपने सब्सक्राइबगोन है क Weihncco कि बाकी विली से restart कर लेते हैं एमुलेटर चल जाने के बाद इसकी language को हम change करेंगे तो यहां पर हमें जाना है इसकी अपर हमें इसकी setting के अंदर चले जाना है यहां पर आपको स्क्रोल डॉन करके इदर से आपको एक Chrome का option मिलेगा इसके आपको क्लिक करना है सबसे ओपर के अपर जाना है यहां पर जिन जिन एप्लिकेशन को मैं आपको disable कर रहा हूं सबी एप्लिकेशन को आपको disable कर लेना है एप्लिकेशन disable कर लेने के बाद अभी हम pubg and gfx tool इंस्टॉल करेंगे तो इंस्टॉल करने के यहां पर आपको दो तरीके मिलते हैं सबसे पहला जो तरीका यहां पर आप देख सकतो ड्रैक करके ना इस तरीके से आपने लागे पेस्ट करना है तो आपका pubg mobile and gfx tool इंस्ट जियाद रखें आप अफ्टर इंस्टॉलेशन अभी हमें क्या करना है यहां पर शोटकट बनाना है किसी भी एपिके का शोटकट बनाना चाहें थ्री डॉर्ट्स पर क्लिक करें नबर टू के ओपर आपको चले जाना है ओटोमेटिकली देख सकते हैं यहां पर डेक्रोप क पर शोटकट बन चुका है तोथ एपकी मोबायल को ओपन कर रहे हैं है तो जा कर जिमेल का लोगिन आपको गुगल प्लेश्टोड को डिसेबल नहीं करना तब टापकर tep करना लेकिन गुगल प्लेश्टोड करना जरूरी है याद रखें फेसबुक का लोगिन बहुत ही ज तो आपने मैनुल लोगिन करना है आपने जाना है Facebook.com में इधर से आपने अपनी ID को साइन इन कर लेना है तो जैसे ही आपका ID साइन इन हो उसके बाद आप लोगिन करने का ट्राइ करें तो आपका लोगिन हो जागा यहां पर ना आपको प्रोब्लम आएगी यह देखें कंट लोबी स्क्रीन के उपर आचुका हूँ अब यहां पर मुझे अपनी सारी की सारी सेटिंग है वह यहां पर करनी है मैंने यहां पर ट्रेनिंग मोड भी डाउनूड किया और यहां पर चैंसिवीटी है वह भी आपने सैट कर लेनी है मुझे पता है कि आप पपजी मॉइल बड़ा ही असान है मैं आपको बता देता हूँ यहां पर सबसे पहले तो जो permission वगर आते हैं सब कुछ allow करना है आपने यहां पर सबसे पहले variant आपने global variant select करना है resolution आपने by default रखना है by default से आपने हटना नहीं है वरना आपकी key mapping work नहीं करेगी यहां पर आपने super smooth को select करना है style को भी आपने colorful रखना है यहां पर आपको जो FBS है वो आपने 16 रखना है 19 पर जाने की गलती नहीं करना है उसके बाद आपने force play के ओपर क्लिक करना है यहां पर आपने storage के ओपर जाना है simple इसको clear data कर दो यहां पर back जाओ permission में जाओ and यहां पर mike and storage को allow कर दो आपको कोई भी data द आपने जाना है अपने emulator की setting में यहां पर आपने ग्राफिक सेटिंग ऑपर क्लिक करके सबसे नीचे जागे जो brightness होती इसको अपने हसाब से adjust कर लें मैं बिल्कुल zero कर रहा हूं तो मेरा बिल्कुल सही होजएगा यहां पर जो हमारी key mapping है यह देख सकते हैं मैं दिखा रहा लेकिन key mapping इसमें बिल्कुल मखन चलती है वह मैं आपको दिखाता हूं ठीक है सबसे पहले तो इसको आप own कर दें अगर यह keyboard का button work कर रहा है तो भाई आप lucky हो मेरा work नहीं करता लेकिन मेरा कभी कभार कर जाता है तो बगार install कर गया uninstall ऐसे से करना पड़ता है फिर यह work करता होगा जो कि मैंने बताया था यहां पर आपको जो एमूलेटर चल रहा है ना उसके अपर क्लिक करके आपने ना गोटू डिटेल्स में जाना है इधर से जो आपको इंटल HD के यह चल रहे हैं HD and HD Play इसको भी high priority करो उपर जो आप यह देख सकते है ना blue stack GP करके आ रहा है इसको भी high priority कर दो ठीक है इसके जितने भी प्रोग्राम है उन सब को high priority कर देना उसके बाद आपका यह जो फ्रीजिंग हो रहा है ना वो बहुत हद तक कम हो जाएगा अब यहां पर मेरा फ्रीजिंग इसलिए भी हो रहा है क्योंकि मैंस टाइम में नहीं बैठा यहां पर इस PC मे जो Intel Core i5-240 वाला जो ग्राफिक काड़ वही यूज हो रहा है तो जिसकी वज़े से यह प्रोब्लम कर रहा है तो इस तरीके से आपका PUBG मोईल चल जाएगा यह low end PC के लिए है emulator यह बात आप याद रखें high end PC के लिए emulator नहीं है high end PC में यह प्रोब्लम कर सकता है low end PC वालों नहीं अब इसको पर एक पूरी बहस बनती है हलाके 100% सेव है तब भी सेव है यह नहीं इसकी भी वीडियो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी आप वो भी देख सकते हैं मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए खुदा हफीज